How I made this photo floating effect in DaVinci Resolve. बहुत ईजी तरीके से कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक पहले वीडियो अच्छे से रिकॉर्ड कर लेना है जो कि वर्टिकल है। अब यहाँ पे इसके अंदर कलर बूस्ट ज़्यादा नहीं है तो सिंपल सबसे पहले तो हम इसे वर्टिकल सेटिंग कर लेते हैं, बाद में कलर बूस्ट की तरफ जाते हैं। देखिए हमने वर्टिकल कर लिया सेटिंग को, फिर हम जाएंगे कलर टैब के अंदर। कलर टैब के अंदर जाने के बाद आपको सिंपल कलर बूस्ट करना है और किसी भी व्हील को यहाँ पर नहीं छेड़ना है, कलर बूस्ट ही करना है बस। हमारे वीडियो के अंदर काफ़ी पॉपअप आ चुका है कलर। फिर जाना है, अब आपको करना है fusion clip. New fusion clip करने के बाद आपको इसको फ्यूजन में लेके जाना है। सिंपल फ्यूजन के टैब को क्लिक करिए और यहाँ पे आने के बाद आपको शिफ्ट प्लस स्पेस बार दबाना है और सी टी आर दबाने से आपको कैमरा ट्रैकर यहाँ पर मिल जाएगा। इस कैमरा ट्रैकर को आपको यहाँ पर ऐड करना है। यहाँ पर बहुत से ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं, लेकिन हमें किसी भी और ऑप्शंस को नहीं छेड़ना है। सिंपल यहाँ पे कर देना है ऑटो ट्रैक। इतना करते ही जितने भी पॉइंट्स आपकी वीडियो के अंदर होने चाहिए और कैमरा ट्रैक करने के लिए, उन सबको यहाँ पर ये ट्रैक कर लेता है बहुत ईजी से। उसके बाद में आपको यहाँ पर कैमरा मिल रहा है जिसके अंदर आपको कैमरा चूज़ करना पड़ता है, लेकिन हमें नहीं करने, उसे ऑटो में छोड़ देना है। फिर हम जाएंगे यहाँ पे सॉल्व में। देखिए हमने प्रीव्यू पे क्लिक करके देख रहे हैं कि हमें इसके अंदर कैसे दिखाई दे रहा है हमारे ट्रैक किया हुआ। फिर हमको जाना है सॉल्व के अंदर और सॉल्व में यहाँ पर सिंपल सॉल्व के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना करने से ये सब कुछ ऑटोमेटिकली करेगा, जिसके अंदर कितना एरर हो सकता है, कौन से पॉइंट्स अच्छे हैं नहीं है, वो सब देख रहा है। फिर भी अगर हम कुछ पॉइंट्स को कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं जो कि एरर कर सकते हैं आपके अंदर। देखिए हम इनको डिलीट करने वाले, जो यहाँ पे येलो पॉइंट सिलेक्ट हो रहे हैं, हम इन पॉइंट्स को डिलीट करने वाले हैं। तो सिंपल यहाँ पे सिलेक्ट करिए, हम इतने पॉइंट्स को यहाँ से हटाना चाहते हैं, जितने कम रहेंगे उतना हमारे लिए अच्छा है। फिर से हम इसको सॉल्व पे क्लिक कर देते हैं। ये थोड़ा प्रोसेस लेता है ज़्यादा, लेकिन हमको इसको फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। यहाँ पे कितना एरर हो सकता है यहाँ पर दिखा रहा है एवरेज एरर, सॉल्व एरर करके। फिर हम सीधा एक्सपोर्ट में जाकर इसे एक्सपोर्ट कर देते हैं। इतना करने के बाद पूरा सेटिंग जो आपके टाइमलाइन में यहाँ पर आ चुकी है। देखिए इनको साइड में हम ले लेते हैं सही से और इसे हम आउट मीडिया से कनेक्ट कर देंगे। और ऊपर वाले जो कैमरा ट्रैकर इसकी हमें जरूरत नहीं तो हम इसे डिलीट कर देंगे यहाँ से। इतना करने के बाद जो भी फोटोज़ आपने यहाँ पे पिक्सार्ट में या कहीं पे भी जो आपने एडिट कर रखी है ऑलरेडी पहले से ही, उनको हम यहाँ से कनेक्ट कर देंगे प्लानर थ्री डी को लेके। प्लानर थ्री डी लेना है, उसके बाद में उसको इमेज को कनेक्ट करना है, फिर उसे मर्ज के साथ कनेक्ट कर देना है। अभी देखिए यहाँ पर ग्राउंड प्लानर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो हम इसकी विजिबिलिटी को ऑफ कर देंगे ताकि हमारा वीडियो क्लीन दिखाई दे। तो अब हम यहाँ से इसको Transform node को यहाँ से हम ट्रांसफॉर्म इसको कर सकते हैं। यहाँ से ऊपर नीचे दाएं बाएं एक्स वाई जेड पोजीशन को हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं काफ़ी ईजी से। अब हम इमेज जहाँ पे प्लेस करना चाहते हैं सिंपल वैसे है कि यहाँ पे प्लेस करके आपको दिखा रहा हूँ। पूरा प्रोसेस ध्यान से देखना, टेक्स्ट के लिए कैसे करना है वो भी मैं इसके अंदर दिखाने वाला हूँ। और देखिए जो ये सब कुछ होने के बाद यहाँ पे rotation वाले एक्स वाई जेड पोजीशन दे रखे हैं, जिससे आप टिल भी कर सकते हैं, पैन भी कर सकते हैं, दाएं बाएं जैसा भी करना चाहे अपनी इमेज को आप कर सकते हैं। लेकिन ये इमेज आपको बॉर्डर जो इसकी वाइट वाली लेना है, एडिट करना है बड़े से, तभी एक बढ़िया से वीडियो आपका बनेगा। देखिए हमारा एक जो फोटो यहाँ पे प्लेस हो चुका है बहुत ईजी से। अब ऐसे ही हमें सारे फोटो के साथ करना है। सिंपल हम यहाँ से लेते हैं image planar, image planar three D और हमारी इमेजेस को इसके साथ कनेक्ट कर देते हैं। ओके, इन इमेजेस को इसके साथ कनेक्ट करने के बाद Image Plane को भी हम यहाँ पे मर्ज नोड के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, ऐसे करना है, ज़्यादा हड़बड़ी नहीं करना है, आराम आराम से करना है। फ्यूजन के नोट्स को देख के काफ़ी लोग घबरा जाते हैं, लेकिन इतना घबराने वाली कोई चीज़ नहीं। अगर हम इसको सीखेंगे अच्छे से तो ये आपके Adobe Premiere Pro After Effects से भी बढ़िया सॉफ्टवेयर है, ठीक है। और अगर आपको कैमरा व्यू देखना है तो मर्ज वाले नोड को ऐसे ड्रैग करिए यहाँ पर, सेकंड वाले यहाँ पर, और आपको कैमरा का पूरा एंगल यहाँ पे दिखाई देगा, कैमरा क्या शो कर रहा है। और आपकी इमेजेस भी सारी यहाँ से आप इसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हो अगर आप करना चाहे तो, या फिर जो पहला वाला तरीका बताया वैसे भी आप कर सकते हैं। सेम इसी तरह आपको अगर टेक्स्ट का करना है तो टेक्स्ट के लिए क्या करना है, आपको थ्री डी टेक्स्ट यहाँ से लेना है, आप टेक्स्ट प्लस नहीं ले सकते, ऐसे आपको थ्री डी टेक्स्ट लेना है। जो यहाँ पे आपको एक नोट दिखाई दे रहा होगा ना, देखिए सिंपल सबसे पहले हम सारे इमेजेस को यहाँ पे हमने सेट कर रखा है। फिर अभी देखो ये थ्री डी टेक्स्ट ऐसे लेना है और इसको आपको फिर मर्ज के साथ यहाँ पे कनेक्ट कर देना है और सेम प्रोसेस को दोहराना है जो हमने इससे पहले किया था। अब यहाँ पे टेक्स्ट लिख लेना है जो भी हमको चाहिए टेक्स्ट, और इसका साइज वाइज आप चेंज कर सकते हो और इसे भी आप प्लेस करना है जहाँ पर प्लेस करना चाहते हो और वो उसी तरह से हो जाएगा। तो वीडियो कंप्लीट हो चुका है, ज़रूर से एक लाइक कर देना दोस्तों।